हेलो स्टूडेंट, हमने पीछे के वीडियो के अंदर जो डीएनए है, डीएनए के बारे में पढ़ा था। डीएनए को हम एक न्यूक्लिक अम्ल ही तो है डीएनए, न्यूक्लिक एसिड। तो हमने ये पढ़ा था कि जो न्यूक्लिक एसिड है वो मुख्य रूप से शुगर, एन टू बेस और इसको हम बोल सकते हैं क्या, जैसे पीछे के वीडियो में हम बताया था, इसको हम न्यूक्लियोसाइड बोलेंगे। और इसके अंदर यदि फास्फोरिक अम्ल और जुड़ जाए तो इसको पूरी जो है इसको हम न्यूक्लियोटाइड बोलेंगे, न्यूक्लियोटाइड। और ये जो न्यूक्लियोटाइड है इसका यदि पॉलीमराइजेशन हो जाए यानी बहुलीकरण हो जाए तो फिर पॉली न्यूक्लियोटाइड एक बहुलक बनता है। तो हम कह सकते हैं कि डीएनए एक बहुलक स्ट्रक्चर है न्यूक्लियोटाइड्स की। अब इस वीडियो में एक नई चीज आपको बताते हैं, चारगाफ का तुल्यता नियम। चारगॉफ का तुल्यता नियम क्या कहता है, चारगॉफ्स इक्विवेलेंसी रूल्स क्या कहता है? यह रूल ये कहता है, चारगॉफ ने 1949 में अपनी स्टडी करके यह बताया कि जो डीएनए है उस डीएनए के अंदर जो क्षार की संरचना के संदर्भ में कुछ जानकारी दी। इन्होंने कहा कि डीएनए के अंदर जो प्यूरीन है, प्यूरीन की कुल मात्रा जो होती है वो पिरिमिडीन के बराबर होती है। अर्थात प्यूरीन की हम बात करें, जैसे ए है प्यूरीन और जी है प्यूरीन, एडिनिन और ग्वाइनिन। एडिनिन और ग्वाइनिन की जो मात्रा है वह थाइमिन और साइटोसिन की जो मात्रा है ये आपस में बराबर होती है। यह बताया चारगॉफ ने।
साथ में इन्होंने कहा कि एडिनिन जो है और थाइमिन है, एडिनिन और थाइमिन तथा ग्वाइनिन और साइटोसिन, ये जो हैं समान मात्रा में होते हैं, यानी कि जितने एडिनिन होंगे डीएनए में उतने ही थाइमिन होंगे और जितने ग्वाइनिन होंगे उतने ही साइटोसिन होंगे, अर्थात इनका अनुपात बराबर होता है। लेकिन एडिनिन और थाइमिन दोनों को यदि जोड़ दें और इधर ग्वाइनिन प्लस साइटोसिन को जोड़ दें तो यह जरूरी नहीं है कि इनका दोनों का योग और इनका दोनों का योग बराबर हो, यह जरूरी नहीं है। तो जो ये चीज़ बताई कि प्यूरिन की मात्रा प्यूरिमिडिन की मात्रा के बराबर होती है, यानी ए प्लस जी जो है वो टी प्लस सी के बराबर होगा, या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ए प्लस जी बटा टी प्लस सी बराबर एक। तो ये जो है ये चीज़ें चारगॉफ ने बताई सबसे पहले, इसलिए इसको चारगॉफ्स इक्विवेलेंसी रूल या चारगॉफ का तुल्यता नियम कहते हैं। इसके अलावा चारगॉफ ने ये बताया कि ए और ये यदि हम बात करें ए प्लस टी बट्टे जी प्लस सी, ये जो अनुपात है वो ए और टी का बराबर होता है, जी और सी बराबर होते हैं, लेकिन ए और टी और जी और सी यानी कि बराबर नहीं होते, अर्थात ये जो है जीवों के साथ चेंज होता रहता है, जीवों के साथ इसमें परिवर्तन होता है। और जो क्षारक हैं, विभिन्न प्रकार के जो नाइट्रोजन क्षार हैं, इनको बारे में नाइट्रोजनी जो बेस हैं इनके बारे में एक और चीज़ बताई चारगॉफ ने कि जो वायरस हैं उनमें और प्रोकैरियोट्स में, वायरस, प्रोकैरियोट्स तथा लोअर प्लांट्स में एटी जो हैं यानी एडेनिन और थाइमिन की तुलना में जीसी जो होता है, जी और सी का अनुपात अधिक होता है। जीसी का अनुपात जो है वो एटी से ज़्यादा होता है। किन में? वायरस, प्रोकैरियोट्स और लोअर प्लांट्स में। जबकि उच्च वर्ग के जो पौधे हैं, हायर Higher plants and animals जो हैं, हायर प्लांट्स और एनिमल्स जो हैं, उसमें ए प्लस टी की मात्रा जी प्लस सी से ज़्यादा होती है। यानी ए टी जो है, उसका अनुपात जो है, उसकी बजाय जी सी अधिक होता है किसमें? वायरस, प्रोकैरियोट्स और लोअर प्लांट्स में। जबकि हायर प्लांट्स और एनिमल्स की यदि बात करें तो वहाँ पर एटी जो होता है, उसका अनुपात ज़्यादा होता है जीसी से। इसको कहते हैं चारगॉफ नियम। एक बार फिर दोहरा देते हैं चारगॉफ नियम को कि चारगॉफ ने उन्नीस सौ उनचास के अंदर एक अध्ययन करके क्षारों के बारे में बताया था कि जो क्षार संरचना है उसके संदर्भ में अपने नियम दिए और उन्होंने कहा कि प्यूरिन की जो मात्रा होती है वो डीएनए में पायरिमिडीन के बराबर होती है, अर्थात ए प्लस जी जो है उसकी मात्रा टी प्लस सी के बराबर होती है। और ए प्लस टी जो है तथा जी प्लस सी है, यानी कि जी और सी और ए और टी इनका अनुपात बराबर होता है, लेकिन ए प्लस टी और जी प्लस सी ये समान हो ये कोई जरूरी नहीं है। अतः ए जितना होगा उतना टी होगा, जी जितना होगा उतना सी होगा, परंतु यह जरूरी नहीं है कि ए प्लस टी बट्टा जी प्लस सी बराबर एक हो, ये जरूरी नहीं है, ये जीव के साथ परिवर्तित है। और साथ में इन्होंने ये चीज बताई कि वायरस और प्रोकैरियोट्स और लोअर जो प्लांट्स हैं उनके अंदर जो जीसी है उसकी मात्रा ज़्यादा होती है एटी की तुलना में, और हायर प्लांट्स और एनिमल्स हैं उसमें एटी की मात्रा जीसी की तुलना में अधिक होती है। इसको chargaff's rule कहते हैं।